नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम class 12 english Vistas के फर्स्ट चैप्टर का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है the third level और इसके लेखक हैं जैक फिनी। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है, यानी आज के बाद इस चैप्टर में आपके लिए एक परसेंट भी डाउट शेष नहीं बचेगा। बहुत ही बारीकी से और बहुत आसान शब्दों में मैं आज आपको ये चैप्टर पढ़ाने वाला हूँ। चलिए सबसे पहले चैप्टर की बात करते हैं। तो चैप्टर का नाम है the third level. Level का मतलब होता है स्तर या फिर तल, थर्ड मतलब तीसरा, यानी कि तीसरा तल या तीसरा स्तर। देखिए सबसे पहले इस चैप्टर में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप ये जान लें कि आप आखिर पढ़ने क्या जा रहे हैं। इस चैप्टर में थोड़ी सी जो बात है ना, वो एक दूसरी दुनिया की ही बात की गई है। जैसे कि अगर आपने देखिए, आपने और हमने, हम सभी ने बचपन में कार्टून मूवीज़ ज़रूर देखी होती हैं और हमने देखा है कि कार्टून मूवीज़ में गाय, भैंस, कुत्ते, बकरी सभी बोलते हैं ना। लेकिन वास्तविक जीवन में अगर मैं आपसे आकर कहूँ कि सुनिए, मैंने आज भैंस से बात की है और वो मुझसे कॉफ़ी मांग रही थी, तो आप मेरा मजाक उड़ाएंगे और आप कहेंगे कि मैं पागल हो गया हूँ ना। सही है। तो वही चीज़ यहाँ पर इस चैप्टर में भी है। देखिए होता क्या है, थोड़ा सा इस चैप्टर के बारे में समझ लीजिए कि आपकी चैप्टर का जो हीरो है उसका नाम है चार्ली और वो 31 वर्ष का है। तो ये क्या कहता है कि ये एक मेट्रो स्टेशन आप जानते हैं, वो ज़मीन के नीचे बनाया जाता है, ठीक है। तो उस मेट्रो स्टेशन में ये एक मेट्रो स्टेशन में जाते हैं जिसमें केवल दो ही तल होते हैं, अर्थात एक पहला तल लेवल 1 जो ज़मीन के नीचे पहला तल है, और एक लेवल होता है 2 यानी ज़मीन के नीचे दूसरा तल, ठीक है। जैसे बिल्डिंग बनाई जाती हैं तो एक माला, दूसरा माला, तीसरा माला, चौथा माला, तो ये ऊपर जाता है, लेकिन मेट्रो स्टेशन नीचे आता है, ठीक है। ये ऊपर जाता है लेकिन मेट्रो स्टेशन नीचे आता है। तो ये क्या करते हैं कि पहले तल पर जाते हैं, फिर दूसरे तल पर जाते हैं और उसके बाद ये चले जाते हैं एक तीसरे तल पर, ठीक है। लेकिन वास्तविकता ये थी कि उस मेट्रो स्टेशन में केवल दो ही तल बनाए गए थे, तीसरा तल था ही नहीं। ठीक है, तो ये जब लोगों से कहते हैं कि मैं तीसरे तल पर गया हूँ तो कोई भी इनकी बात का विश्वास नहीं करता। ठीक है, तो बस यही कहानी है जो आपको पढ़नी है कि ये चार्ली हैं जिनकी आयु 31 वर्ष है, यही आपकी कहानी के हीरो हैं और इनका कहना है कि एक मेट्रो स्टेशन है, मैं उसका नाम नहीं लूँगा क्योंकि आप कंफ्यूज होंगे, मैं कंफ्यूज नहीं करना चाहता, आप समझिए कि एक मेट्रो स्टेशन है जहाँ पर केवल दो ही तल बनाए गए हैं, लेकिन ये कहते हैं कि मैं तीसरे तल पर ही गया हूँ। ठीक है, लेकिन तीसरा तल है ही नहीं। तो ये एक तरह से साइंस फिक्शन स्टोरी है, जैसे कि आप मूवीज़ में देखते हैं कि गाय भैंस कुत्ता बिल्ली भी बोल रहा है, यानी काल्पनिक चीज़ें हैं, उसी तरह से इनका तीसरा तल भी काल्पनिक है। तो देखिए ये कैसे लोगों को विश्वास दिलाते हैं, या फिर इस कहानी में क्या ऐसा होता है कि वो तीसरा तल भी सामने आता है या फिर नहीं आता, ये तो हमें इस कहानी को पढ़ने के बाद ही पता चलेगा। चलिए हम अपनी कहानी पर चलते हैं। तो अब क्लियर हो गया है ना कि third level में क्या पढ़ना है। third level अर्थात एक तीसरा तल है जो वास्तव में नहीं है, लेकिन लेखक कहता है कि मैं उस तल पर गया हूँ। ठीक, तो कहते हैं कि the president of the New York Central and the New York, तो the president of New York Central, तो न्यूयॉर्क सेंट्रल के एंड और न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क के, तो न्यूयॉर्क सेंट्रल के और न्यूयॉर्क के प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष, न्यू हेवन, पहले का नाम क्या है, New Haven and Helford red roads, और हेलफोर्ड रेड रोड्स will swear, कसम खाते हैं। देखिए लोग कसम खा रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि the presidents अध्यक्ष of New York Central, New York Central के अध्यक्ष और न्यूयॉर्क के अध्यक्ष, तो दोनों को मिलाकर ऐसे कहेंगे कि न्यूयॉर्क सेंट्रल और न्यूयॉर्क के अध्यक्ष न्यू हेवन और हेलफोर्ड रेल रोड्स, दो लोग हैं, दो नाम हो गए। ठीक है, तो New Haven and Helford road rail roads will swear, कसम खाते हैं, ऑन the stack, ढेर पर, of time table, time table मतलब समय सारणी, तो समय सारणी के ढेर पर कसम खाते हैं दैट की देयर, वहाँ पर आर ओनली टू, केवल दो हैं। क्या दो हैं? वो जो तल, जो लेवल है ना, केवल दो ही लेवल हैं। ये लोग कसम खा के कह रहे हैं कि वहाँ पे केवल दो ही लेवल हैं, लेकिन लेखक क्या कह रहा है कि बट लेकिन आई से मैं कहता हूँ there are three, वहाँ पर तीसरा लेवल भी है, वहाँ पर तीन हैं। ठीक है, देखिए ये इतने बड़े-बड़े लोग कसम खाकर कह रहे हैं कि वहाँ पर केवल दो ही लेवल हैं, उस रेलवे स्टेशन पर, उस मेट्रो स्टेशन पर केवल दो ही तल बनाए गए हैं, लेकिन लेखक कह रहा है कि नहीं, वहाँ पर तीन हैं।
But I say there are three, लेकिन मैं कहता हूँ कि वहाँ पर तीन हैं। Because क्योंकि I have been on the third level, I have been on the third level, third level तीसरे लेवल पर I have been मैं जा चुका हूँ, क्योंकि तीसरे लेवल पर मैं जा चुका हूँ of the Grand Central Station. अब रेलवे स्टेशन का नाम सामने आया, मेट्रो स्टेशन का नाम क्या है? Grand Central Station. तो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल पर मैं जा चुका हूँ। क्लियर हो गया ना? सीधी सीधी बात समझ में आ गई ना कि पूरी दुनिया कह रही है कि उस मेट्रो स्टेशन पर केवल दो ही लेवल हैं, दो ही तल हैं, लेकिन लेखक कह रहा है कि नहीं, वहाँ पर तीन तल हैं। क्लियर है कि यहाँ पे कैसी बात हो रही है? ये काल्पनिक घटना है, लेखक ऐसा मानता है, लेकिन वास्तव में वो चीज़ है नहीं। ठीक है, अब फिर से एक बार मैं समझा दे रहा हूँ ताकि डाउट्स ना हो। तो the presidents मतलब अध्यक्ष of New York Central, New York Central के और न्यूयॉर्क के अध्यक्ष कहते हैं, सॉरी न्यूयॉर्क सेंट्रल और न्यूयॉर्क के अध्यक्ष न्यू हेवन और हैलफोर्ड रेड रोड्स will swear कसम खाते हैं on the stack of time table समय सारणी के ढेर पर that there are only two, क्योंकि कि वहाँ पर केवल दो ही हैं। बट I से, लेकिन मैं कहता हूँ कि there are three, वहाँ पर तीन हैं, because I have been on the third level, क्योंकि मैं तीसरे स्तर पर जा चुका हूँ of Grand Central Station, Grand Central Station के। आप चाहें तो लेवल को लेवल ही कह सकते हैं, या फिर आप स्तर कह सकते हैं, या फिर आप तल भी कह सकते हैं। ठीक है, तो आप चाहें तो चलिए हम लेवल ही कहेंगे, क्योंकि मैं तीसरे लेवल पर जा चुका हूँ of Grand Central Station, Grand Central Station के। यस, हाँ, I have been taken the obvious steps. देखिए अब ये जो बात कह रहे हैं इस पर कोई मा-, विश्वास तो कर नहीं रहा, तो जब आपकी बात पर कोई विश्वास ना करे तो आप कुछ स्टेप्स उठा, उठाते हैं, कुछ कदम उठाते हैं, यानी आप जानने की कोशिश करते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं ही पागल हो गया हूँ। ठीक है, तो यही कह रहे हैं कि यस, हाँ, I have taken the obvious steps. Obvious steps मतलब स्वाभाविक कदम, मैंने स्वाभाविक कदम उठाए हैं, अर्थात जब पूरी दुनिया मेरी बात पर विश्वास नहीं कर रही थी तो मैं एक पागल या फिर दिमाग के डॉक्टर से मिला हूँ। ये आगे बताएंगे, लेकिन मैं अपनी तरफ से जोड़ के बता रहा हूँ कि मैंने एक ऑब्वियस स्टेप उठाया है, मैंने स्वाभाविक कदम उठाए हैं। I talk to a psychiatrist friend of mine, of mine मेरे साइकेट्रिस्ट फ्रेंड मनोरोग चिकित्सक मित्र से I talked, मैंने बात की, मैंने अपने एक मनोरोग चिकित्सक मित्र से बात की थी। अमोंग अदर्स दूसरों के अलावा, अर्थात दूसरों के अलावा, अन्य लोगों के अलावा मैंने अपने एक मनोरोग चिकित्सक मित्र से भी बात की थी। I told him, मैंने उसे बताया अबाउट the third level, तीसरे लेवल के बारे में, at Grand Central Station, Grand Central Station के, मैंने उसे ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल के बारे में बताया। एंड he said, और उसने कहा कि it was a waking dream wish fulfilment. अब ध्यान से समझना क्योंकि यहाँ पे डाउट्स आएंगे।
अब एक काम कीजिए कि वीडियो को पॉज कीजिए और यहाँ से यहाँ तक एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है। यहाँ तक जब क्लियर हो गया तो अब देखिए आगे, मैं मान के चल रहा हूँ कि आपने वीडियो को पॉज किया, यहाँ से यहाँ तक क्लियर कर लिया। तो अब ये वाली लाइन समझने के लिए आपको एक बात समझनी होगी कि आखिर इस चैप्टर में क्या पढ़ाया जा रहा है, अर्थात ये चैप्टर किस बारे में है। क्योंकि आप कक्षा 12 के छात्र हैं तो आपके स्तर को देखते हुए ये चैप्टर दिया गया है आपको पढ़ने के लिए। तो देखिए, तो आज का जो समाज है ना, उसमें बहुत ज़्यादा असुरक्षा है, यानी कौन सा व्यक्ति आपके साथ क्या गलत घटना कर दे, क्या गलत काम कर दे, आप नहीं जानते। युद्ध होते रहते हैं बड़े-बड़े देशों के बीच में, और तो और बहुत ज़्यादा यहाँ पे असुरक्षा है, लोगों का जीवन भय से घिरा हुआ है, लोग डरे हुए हैं, किसी को जॉब की टेंशन है तो किसी को घर की टेंशन है, सब लोग परेशान हैं इस समाज में। तो लेखक जो है ना, वो दिखा रहे हैं कि जो हीरो है वो आधुनिक समाज से थोड़ा सा डरा हुआ है और वो एक शांतिमय जीवन चाहता है, अर्थात वो एक ऐसे समय में जाना चाहता है जहाँ पर उसका जीवन शांति से हो, यानी सभी लोग शांति से रहते हों और कोई किसी को परेशान ना करता हो, ना ही देशों के बीच युद्ध होता हो और ना ही किसी से कोई झगड़ा लड़ाई होती हो। यानी ये चैप्टर सीधा सा इस बारे में है कि लेखक एक ऐसे हीरो को दिखा रहा है जो एक ऐसे समाज में जाना चाहता है जहाँ पर वो शांति से अपना जीवन व्यतीत कर सके। क्लियर है? तो यही चीज़ है इस चैप्टर में, ठीक है। अबाउट द लेसन आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपको बताया गया कि the third level by Jack Finley is about the harsh reality of war. ये सब चीज़ें हैं, पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, बट मैं धीरे धीरे समझा रहा हूँ तो आप समझ जाएंगे। अब देखिए, तो यही चीज़ यहाँ पर उसका मित्र कहता है कि एंड he said, और उसने कहा कि it was a waking dream, ये एक जागृत स्वप्न था। वेक मतलब जागना होता है ना, तो ड्रीम मतलब स्वप्न। तो मैं जागते हुए स्वप्न देख रहा था। विश फुलफिलमेंट, और मैं ऐसा चाहता हूँ, यानी ये बात नहीं समझ में आई। तो विश फुलफिलमेंट अर्थात तुम्हारी इच्छा है कि तुम ऐसे समाज में जाओ या फिर ऐसी जगह पर जाओ जहाँ पर बहुत ज़्यादा शांति हो, तो तुम्हारी इच्छा है, तो वेकिंग ड्रीम, और इसीलिए तुम जागते हुए स्वप्न देख रहे थे। क्लियर हो गया ना यहाँ पे कि इट वा he said it was a waking dream, उसने कहा कि ये एक जागृत स्वप्न था, अर्थात तुम जागते हुए स्वप्न देख रहे थे। विश फुलफिलमेंट, और तुम ऐसा चाहते हो, अर्थात तुम ऐसा चाहते हो कि तुम एक ऐसे स्थान पर जाओ जहाँ पर तुम अपना शांति से जीवन गुजार सको। क्लियर है? तो यही इतनी सी बात है जो इसमें कही गई है, लेकिन समझाना पड़ेगा। तो and he said it was a waking dream, और उसने कहा कि ये एक जागृत स्वप्न था, विश फुलफिलमेंट, और मैं ऐसा चाहता हूँ। तो आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि मैं चाहता हूँ कि मेरा स्वप्न पूरा हो जाए, अर्थात मैं एक ऐसे स्थान पर चला जाऊँ जहाँ पर मैं शांति से अपना जीवन गुजार सकूँ, इसलिए मैंने एक जागृत स्वप्न देखा। ठीक है, तो उसके मित्र ने क्या कहा कि एंड he said, और उसने कहा, it was a waking dream, ये एक जागृत स्वप्न था, विश फुलफिलमेंट, और मेरी ऐसी ही इच्छा है, ठीक है। तो he said I was unhappy, he said उसने कहा कि I was unhappy, मैं दुखी हूँ। उसने कहा कि मैं दुखी हूँ। That made my wife, इससे मेरी पत्नी काइंड ऑफ मैड, थोड़ी सी पागल हो गई। इस बात से मेरी पत्नी थोड़ी सी पागल हो गई कि अरे किस बात का दुख हो गया इसको। तो that made my wife kind of mad, इससे मेरी पत्नी थोड़ी सी पागल हो गई। बट he explained, लेकिन उसने समझाया, यानी उसके डॉक्टर मित्र ने समझाया कि दैट की ही मिंट, उसका तात्पर्य है कि the modern world, ये आधुनिक संसार, is full of insecurity, असुरक्षा से फुल ऑफ भरा हुआ है, फियर डर से भरा हुआ है, वार युद्ध से भरा हुआ है, वरी चिंता से भरा हुआ है, and all the rest of it, और ऐसी ही बहुत सारी चीज़ों से भरा हुआ है। अर्थात ये जो संसार है इसमें ऐसी ही बहुत सारी ऐसी बातें हैं, ठीक है। तो आई एक्सप्लेन्ड, उसने समझाया that he meant कि उसका तात्पर्य है कि the modern world, ये जो आधुनिक संसार है, is full of insecurity, असुरक्षा, डर, युद्ध, चिंता, and all the rest of it, और इसी प्रकार की बातों से भरा है। एंड I that, और I just wanted to escape, और मैं जस्ट वांटेड टू एस्केप, मैं इन सब से बचना चाहता हूँ, और मैं इन सब से बचना चाहता हूँ, या फिर मैं इन सब से छुटकारा पाना चाहता हूँ। तो वही बात आ गई जो मैंने आपको समझाया था। वेल, अच्छा, who doesn't, कौन नहीं चाहता। लेखा वो हीरो कह रहा है कि खैर कौन नहीं चाहता, सभी बचना चाहते हैं, सभी अपना जीवन शांति से गुजारना चाहते हैं। अभी तो आप बच्चे हैं, लेकिन थोड़े से और बड़े होंगे तो आप ये चीज़ें और अच्छी तरह से समझेंगे कि आप भी अपना जीवन शांति से गुजारना चाहते हैं, लेकिन समाज में बहुत सारी असुरक्षा भरी पड़ी है। एवरीबडी, सबसे बड़ी चीज़ जैसे रिश्तेदार ही देख लीजिए, टेंथ का ल-, जब वो आया होगा आपका रिज़ल्ट, तो आपसे ज़्यादा आपके रिश्तेदार को टेंशन रही होगी कि कितना परसेंटेज बना, कहीं मेरे लड़के से ज़्यादा तो नहीं बन गया, ताना कैसे मारेंगे इसको ना। तो वही इसी तरह से बहुत सारे मिलते हैं लोग, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझेंगे, लेकिन थोड़े और बड़े होंगे तो। एवरीबडी I know, हर एक व्यक्ति I know जिसे मैं जानता हूँ, वांट्स टू एस्केप, बचना चाहता है। हर व्यक्ति जिसे मैं जानता हूँ वो बचना चाहता है या फिर छुटकारा पाना चाहता है। किससे? इन सब चीज़ों से, वार, युद्ध, वरी, ठीक है। तो हर व्यक्ति जिसे मैं जानता हूँ वो छुटकारा पाना चाहता है। But they don't, don't wander down, लेकिन वो कभी भी घूमते हुए इनटू एनी third level, किसी, हम्म, घूमते हुए किसी तीसरे स्तर पर नहीं चले जाते, कि, कि, किसी तीसरे लेवल पर नहीं चले जाते at Grand Central Station, Grand Central Station के। लेकिन वे घूमते हुए ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल पर नहीं जाते। अर्थात पूरी दुनिया इन सब चीज़ों से छुटकारा पाना चाहती है, लेकिन वो घूमते हुए तीसरे लेवल पर तो नहीं चले जाते, फिर मैं क्यों चला गया? ठीक है, अभी बात हो जाए कि डॉक्टर डूलिटल एक मूवी थी, उसमें जो डॉक्टर था, जो हीरो था, सिर्फ वही जानवरों से बात कर सकता था, बाकी दुनिया के लोग नहीं कर सकते थे। तो वही चीज़, ये क्वेश्चन है यहाँ पे कि जब दुनिया के लोग बात नहीं कर सकते तो वो डॉक्टर कैसे जानवरों से बात कर सकता है। उसी तरह से जब दुनिया के लोग थर्ड लेवल पर नहीं जा सकते तो मैं कैसे चला गया। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे वो कह रहे हैं कि wander down, uh, into any third level at Grand Central Station, लेकिन कोई भी घूमते हुए ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल पर नहीं जाते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। तो अब जब बात आई कि ऐसा मेरे साथ ही क्यों हुआ, तो डॉक्टर है भाई, डॉक्टर से बात कर रहा है तो डॉक्टर सलाह देगा। तो डॉक्टर ने क्या कहा कि but that's the reason, but that's the reason, यही कारण है। अब कारण आगे बताएंगे, ये थोड़ा सा ट्वेल्थ के लेवल पर है, थोड़ा सा घुमा फिरा के है चैप्टर, बड़े बड़े धुरंधर भी इसके साथ सामने टिक नहीं पाते, तो टेंशन मत लो, आराम से समझना इसको। ठीक है, लड़ना मत इस चैप्टर से, बस कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो समझ में ना आ जाए। ठीक है, बहुत बारीकी से समझा रहा हूँ, बस समझो, लड़ना मत इस चैप्टर से। बट that's the reason, यही कारण है। बट लेकिन that's the reason, यही कारण है। डॉक्टर कह रहा है कि पर यही कारण है। He said, उसने कहा, उसने कहा कि यही कारण है। एंड और my all friends, मेरे सभी मित्र एग्रीड, सहमत हो गए, और मेरे सभी मित्र सहमत हो गए या फिर मेरे सभी मित्र सहमत थे। एवरीथिंग पॉइंट्स टू it, हर चीज़ पॉइंट कर रही थी, इशारा कर रही थी, टू it इसी ओर। दे क्लेम्ड, उन्होंने दावा किया, उन्होंने दावा किया कि हर चीज़ इसी ओर इशारा कर रही है। ठीक है, माई स्टैम्प कलेक्टिंग, मेरी स्टैम्प यानी मेरी टिकटों को इकट्ठा करना, फॉर एग्जांपल उदाहरण के लिए। तो ये चीज़ निकाली उन्होंने रिजल्ट के तौर पर कि तुम जो स्टैम्प कलेक्ट करते हो ना, उसकी वजह से ऐसा हो रहा है तुम्हारे साथ। ठीक है, तो बट that's the reason, एक बार फिर से समझ लीजिए क्योंकि थोड़ा सा घुमा फिरा के है चैप्टर। तो बट that's the reason, but यही कारण है, लेकिन यही कारण है। He said, उसने कहा, and my friends all agreed, और मेरे सभी मित्र सहमत थे। Everything points to it they claimed, उन्होंने दावा किया कि हर चीज़ इसी की तरफ इशारा कर रही थी। My stamp collecting for example, उदाहरण के लिए मेरे टिकट को इकट्ठा करना या फिर मेरा टिकटों को इकट्ठा करना। That's a temporary refuge from reality, reality वास्तविकता से टेम्परेरी थोड़ी देर के लिए रिफ्यूज़ इनकार करना था या फिर दूर होना था या फिर बचना था। दैट्स वास्तव में ये टेम्परेरी रिफ्यूज फ्रॉम रियलिटी, वास्तविकता से कुछ देर के लिए बचना है, ठीक है। टेम्परेरी कुछ देर के लिए, रिफ्यूज बचना है, फ्रॉम रियलिटी वास्तविकता से, तो टेम्परेरी मतलब कुछ देर के लिए, ठीक है। तो दैट्स यहाँ यानी कि वास्तव में ये वास्तविकता से थोड़ी देर के लिए बचना है, ठीक है। तो जब मैं ये काम करता हूँ, मैं टिकटों को इकट्ठा करता हूँ, तो मैं वास्तविकता की यानी दुनिया की सारी चीज़ों को भूल जाता हूँ और मैं इसी काम में जुटा रहता हूँ। वेल अच्छा, मे बी शायद, अच्छा शायद, ठीक है। उसने कहा ठीक है तुम लोग ऐसा कह रहे हो तो ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छा वेल अच्छा, मे बी शायद, हाँ शायद ऐसा हो सकता है। बट लेकिन माय ग्रैंडफादर मेरे दादाजी, डिडंट नीड उनको आवश्यकता नहीं थी, एनी रिफ्यूज बचने की, फ्रॉम रियलिटी वास्तविकता से। अब ये तर्क कर रहा है अपने डॉक्टर मित्र से कि but my grandfather didn't need any refuge from reality, लेकिन मेरे दादाजी को तो वास्तविकता से बचने की कोई आवश्यकता नहीं थी। थिंग्स वर प्रिटी नाइस, चीज़ें अच्छी थी, ये ठीक है, एंड पीसफुल और शांतिमय थी, इन his time day उनके समय में, उनके समय में, उनके समय में या उनके युग में सारी बातें वाई प्रिटी नाइस अच्छी थी और शांत थी। फ्रॉम ऑल I hear जो भी मैं सुनता हूँ या फिर जो भी मैं सुनता हूँ, यानी जो लोग हैं पुराने ज़माने के वो मुझे बताते हैं कि पहले इतना शोरगुल नहीं था। आप अपने दादा दादी से पूछिए तो वो बताएंगे कि पेड़ पौधे हुआ करते थे जहाँ पर आज घर बन गए, तो वो सारी चीज़ें होती हैं। तो वही चीज़ कह रहा है कि फ्रॉम ऑल I hear, जिनसे भी मैं सुनता हूँ या जिन लोगों से भी मैं सुनता हूँ, सभी पुराने लोग मुझे यही बताते हैं कि उस समय में यानी पुराने समय में बहुत शांति थी। तो फ्रॉम ऑल I hear, तो जिनसे भी मैं सुनता हूँ। And he started my collecting, और ही स्टार्टेड उन्होंने शुरू किया, माई कलेक्टिंग मेरे इस कलेक्शन को, मेरे कलेक्शन को मेरे दादाजी ने ही शुरू किया था। आगे कहते हैं कि it's a nice collection too, ये एक अच्छा कलेक्शन है, ठीक है, ये एक अच्छा कलेक्शन है। Block of four practically every US issued, देखिए तो it is nice collection too, ये एक अच्छा कलेक्शन है। ब्लॉक्स ऑफ फोर, फोर मतलब चार, ब्लॉक्स मतलब जोड़े, तो चार चार जोड़े, एवरी प्रत्येक यूएस इशूड, इशू मतलब जारी करना, यूएस मतलब अमेरिका, तो अमेरिका के इशू जारी किए गए चार चार जोड़े फर्स्ट डे कवर्स, पहले दिन के लिफाफों के। तो फर्स्ट डे कवर्स का मतलब होता है पहले दिन, फर्स्ट डे मतलब पहले दिन, कवर्स मतलब लिफाफे, तो अमेरिका द्वारा या फिर अमेरिकन कह सकते हैं सीधा सीधा। तो यूएस इशू मतलब जारी करना, तो अमेरिकन पहले दिन के लिफाफों के चार चार जोड़े, एंड शो ऑन, और इसी प्रकार से अन्य। ये नहीं समझ में आया, थोड़ा सा आसान शब्दों में। तो यहाँ से एवरी यूएस इशूड यहाँ से यहाँ तक प्रैक्टिकली, तो लगभग हर अमेरिकन, एवरी मतलब हर, यूएस मतलब अमेरिकन, तो लगभग हर अमेरिकन, तो लगभग हर अमेरिकन ब्लॉक ऑफ फोर, इसका मतलब है टिकट के चार चार जोड़े, ठीक है। तो ब्लॉक ऑफ फोर का मतलब है टिकट के चार चार जोड़े, ठीक है। तो फोर मतलब चार, ब्लॉक मतलब जोड़े। तो लगभग हर अमेरिकन टिकट के चार चार जोड़ों के पहले दिन के लिफाफे, क्लियर हो गया। तो लगभग हर अमेरिकन टिकट के चार चार जोड़े के पहले दिन के लिफाफे एंड सो ऑन, और इसी प्रकार अन्य, यानी इसी प्रकार से वो और कलेक्शन करते थे। तो जब नई टिकट आती थी तो फिर उसके चार चार जोड़े, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर वो कहना चाहते हैं कि प्रैक्टिकली एवरी यूएस इशूड, लगभग हर American block of four ticket के चार चार जोड़े, फर्स्ट डे कवर्स और पहले दिन के लिफाफे एंड सो ऑन, और इसी प्रकार से अन्य वो इकट्ठा किया करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो चीज़ें कही गई हैं उनका क्या मतलब है। ये जो फर्स्ट डे कवर है ना, इसका मतलब है कि वो टिकट जिस दिन निकलता था उसी दिन का वो टिकट इकट्ठा करते थे, ठीक है, दूसरे दिन का नहीं, पहले ही दिन का, ठीक है। तो लगभग हर अमेरिकन टिकट के चार चार जोड़े और पहले दिन के लिफाफे एंड सो ऑन, और इसी प्रकार से अन्य। President Roosevelt, President Roosevelt collected stamps too, President Roosevelt भी टिकट इकट्ठा करते थे। You know, तुम जानते हो या आप जानते हैं, आप जानते हैं, you know President Roosevelt collected stamps too, आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट रूजवेल्ट भी टिकट इकट्ठा करते थे। एनीवे, खैर, the here's what happened at Grand Central, खैर हेयर्स यहाँ what happened, क्या हुआ at Grand Central, Grand Central पर। खैर यहाँ ग्रैंड सेंट्रल पर क्या हुआ। वन नाइट, एक रात, लास्ट समर, पिछली गर्मी की बात है, तो पिछली गर्मियों की बात है, एक रात I worked late, मैंने देर तक काम किया एट the office, office में। तो पिछली गर्मियों की बात है, एक रात मैंने ऑफिस में देर तक काम किया, तो ऑफिस में देर तक काम किया। I was in हरी, मैं जल्दी में था, to get up town, up town, up town का मतलब होता है शहर या नगर का आवासीय भाग, ठीक है। तो I was in हरी, मैं जल्दी में था, टू गेट अप टाउन, नगर के आवासीय भाग में पहुँचने के लिए, टू my apartment, अपने घर। तो नगर के आवासीय भाग में बने अपने घर पहुँचने के लिए मैं जल्दी में था। सो, इसीलिए I decided, मैंने निश्चय किया, to to take the subway. Subway मतलब भूमिगत मार्ग होता है, अर्थात भूमिगत मार्ग यानी ज़मीन के नीचे कौन सी रेलगाड़ी चलती है, तो आप सबको पता है कि मेट्रो चलती है, ठीक है। तो उसके जो बनाए जाते हैं प्लेटफॉर्म वगैरह, वो सब ज़मीन के नीचे होते हैं, ठीक है। तो जो लोग गए हैं वो जानते हैं। तो I decided, मैंने निश्चय किया टू टेक द सबवे। अब सबवे को सबवे ही बोलेंगे ताकि कन्फ्यूज़न ना हो। तो मैंने सबवे पकड़ने का निश्चय किया from Grand Central, Grand Central से, because it is faster, ये तेज़ है then the bus, बस की तुलना में, क्योंकि ये बस की तुलना में तेज़ है। नाउ अब I don't know, मैं नहीं जानता, why this should have happened to me, कि why this should have happened, कि ये क्यों घटित हुआ टू मी, मेरे साथ। अब मैं नहीं जानता कि मेरे साथ ये क्यों घटित हुआ। I am just an ordinary guy, मैं एक साधारण सा व्यक्ति हूँ। ऑर्डिनरी मतलब साधारण, गाय मतलब व्यक्ति। तो गाय मतलब वास्तविक में काऊ मत समझ लीजिए, गाय मतलब व्यक्ति। तो I am just an ordinary guy, मैं एक साधारण सा व्यक्ति हूँ। नेम्ड चार्ली, और मेरा नाम चार्ली है। थर्टी वन ईयर्स ओल्ड, मेरी आयु इकतीस वर्ष है। And I was wearing a tan guardian suit, and I was wearing, और मैंने पहन रखा था अ टैन, एक टैन, टैन मतलब हल्के भूरे रंग का गार्बेडियन सूट। गार्बेडियन सूट ये एक टाइप का सूट होता है, तो इसकी हिंदी कोई नहीं होती, ठीक है। तो मैंने एक हल्के भूरे रंग का गार्बेडियन सूट पहन रखा था। एंड अ स्ट्रॉ हैट, और एक स्ट्रॉ हैट पहन रखी थी। ये देखिए स्ट्रॉ हैट इसे बोलते हैं जो थोड़ी सी गोल रंग की होती है, इसका नाम होता है स्ट्रॉ हैट, तो इसकी भी कोई हिंदी नहीं होती, ठीक है। तो दो चीज़ें हैं जिनकी कोई हिंदी नहीं होती, ये इनके नाम हैं, गार्बेडियन सूट और स्ट्रॉ हैट, ठीक है। तो स्ट्रॉ हैट पहन रखी थी विथ अ फैंसी बैंड, जिस पर एक फैंसी बैंड लगा था, अर्थात एक फैंसी या फिर एक फैन, हाँ फैंसी का फैंसी कह सकते हैं, बैंड का मतलब होता है फीता, ठीक है। तो एक फैंसी फीता लगा हुआ था। I passed a dozen men, मैं एक दर्जन लोगों के पास से गुजरा, who look just like me, जो लगभग मेरे, जो ठीक मेरे जैसे ही दिखते थे। थोड़ा सा तेज पढ़ा रहा हूँ मैं, एक सेकेंड। तो I passed a dozen men, मैं डजन मतलब होता है एक दर्जन, मेन मतलब व्यक्ति, पास्ट मतलब गुजरना, तो मैं एक दर्जन व्यक्तियों के पास से गुजरा, who looked just like me, जो ठीक मेरे जैसे ही दिखते थे। I wasn't trying, और मैं ट्राई नहीं कर रहा था, प्रयास नहीं कर रहा था, टू एस्केप, बचने का, फ्रॉम एनीथिंग, किसी चीज़ से, और मैं किसी चीज़ से बचने का भी प्रयास नहीं कर रहा था। I just wanted to get home, मैं बस घर पहुंचना चाहता था, टू लुइसा, लुइसा के पास, my wife, जो मेरी पत्नी है, ठीक है। तो मैं बस अपनी पत्नी लुइसा के पास घर पहुंचना चाहता था। I turned into Grand Central from Vanderbilt Avenue, तो वैंडरबिल्ट एवेन्यू से मैं ग्रैंड सेंट्रल के लिए मुड़ा। तो वैंडरबिल्ट एवेन्यू एक स्थान का नाम है और ग्रैंड सेंट्रल भी एक स्थान का नाम है, ठीक है। तो एंड और went down to the steps, सीढ़ियों से नीचे उतरकर टू the first level, पहले लेवल पर या प्रथम तल पर पहुंचा, ठीक है। वेयर, जहाँ you take trains, आपको ट्रेन्स मिलती हैं, लाइक द ट्वेंटीथ सेंचुरी, बीसवीं शताब्दी जैसी, जहाँ पर आपको बीसवीं शताब्दी जैसी गाड़ियाँ मिलती हैं या बीसवीं शताब्दी जैसी ट्रेन्स मिलती हैं।
Then तब I walk down another flight, मैं एक स्तर या एक तल और नीचे उतरा, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि तब मैं एक और सीढ़ी नीचे उतरा, टू द सेकेंड लेवल, और दूसरे लेवल पर पहुंच गया। वेयर जहां the suburban trains, suburban trains मतलब उपनगरीय ट्रेन्स मतलब रेलगाड़ियाँ, जहाँ पर उपनगरीय रेलगाड़ियाँ लीव फ्रॉम, लीव मतलब चलती हैं, ठीक है, तो जहाँ से उपनगरीय रेलगाड़ियाँ चलती हैं। डग्ड इनटू, सॉरी यहाँ पे ये जो उपनगरीय है अर्थात इसका मतलब है कि वो बड़े-बड़े शहरों में गाड़ियाँ जाती हैं, ठीक है। आगे कहते हैं कि ducked into an arched doorway. देखिए एन एक आर्च्ड, आर्च मतलब होता है एक तरह से धनुष, आपने देखा है वो थोड़ी सी अर्धचंद्राकार होती है, आधा चंद्रमा जैसी धनुष, आप देखिए बाण और धनुष, तो धनुष अर्धचंद्राकार होती है, तो वही आर्च्ड डोरवे, डोरवे मतलब दरवाज़ा, तो एन मतलब एक, आर्च मतलब अर्धचंद्राकार, डोरवे मतलब दरवाजे से, इनटू अंदर गया, ठीक है, तो एक अर्धचंद्राकार दरवाजे से अंदर गया। हेडिंग मतलब होता है सीधा की ओर, यानी ठीक है, ठीक जैसे सीधा किसी ओर जा रहा है आप आदमी, तो heading for the subway, subway की ओर सीधा गया। सबवे मतलब अंडरग्राउंड रास्ता, जो अंडरग्राउंड रेलवे होता है उसको सबवे बोलते हैं, तो हम सबवे को सबवे ही बोलेंगे। तो सबवे की ओर हेडिंग बढ़ा, या फिर आप कह सकते हैं कि सबवे की तरफ बढ़ा। फिर से कि एन आर्च्ड डोरवे, एन मतलब एक, आर्च्ड मतलब अर्धचंद्राकार, डोरवे मतलब दरवाज़ा, तो एक अर्धचंद्राकार दरवाजे के डग्ड इनटू अंदर गया, सबवे हीडिंग और सबवे की तरफ बढ़ा, एंड गॉट लॉस्ट, और गॉट लॉस्ट मतलब हो गया यहाँ पे खो गया, ठीक है, और खो गया। दैट्स इजी टू डू, ये आसान बात है, ठीक है, ये आसान बात है। I have been in and out, I have been in and out, in मतलब अंदर, आउट मतलब बाहर, तो मैं अंदर बाहर गया हूँ आप ग्रैंड सेंट्रल, ग्रैंड सेंट्रल के हंड्रेड ऑफ टाइम्स, सैकड़ों बार, तो मैं सैकड़ों बार ग्रैंड सेंट्रल के अंदर बाहर गया हूँ। बट लेकिन I am always bumping into a new doorways, लेकिन I am always, लेकिन मुझे हमेशा बम्पिंग इनटू न्यू डोरवेज, नए दरवाजे मिलते हैं, स्टेयर्स और नई सीढ़ियाँ मिलती हैं, एंड कॉरिडोर, कॉरिडोर्स और नए गरिया, गलियारे मिलते हैं, ठीक है। पढ़ाते पढ़ाते जबान लड़खड़ा रही है। तो but I am always bumping, लेकिन मुझे हर बार मिलते हैं इनटू न्यू डोरवेज, नए दरवाजे, नई सीढ़ियाँ और नए गलियारे। वंस एक बार तो I got into a tunnel, मैं एक टनल में घुस गया था, मैं एक सुरंग में घुस गया था, अबाउट अ माइल लॉन्ग, जो लगभग एक मील लंबी थी।
एंड केम आउट और बाहर निकला इन द लॉबी, लॉबी में of the Roosevelt hotel, Roosevelt hotel की लॉबी में, और रूजवेल्ट होटल की लॉबी में बाहर आया था। देखिए कितनी बड़ी बड़ी घटनाएं इनके साथ घट रही हैं, बताइए, ऐसा किसी के साथ नहीं होता। तो once I got into a tunnel, एक बार तो मैं एक सुरंग में घुस गया, अबाउट अ माइल लॉन्ग, जो लगभग एक मील लंबी थी, and came out in the lobby of Roosevelt hotel, और रूजवेल्ट होटल की लॉबी में बाहर आया। अनदर टाइम, दूसरी बार, I came up in an office, मैं एक ऑफिस में बाहर निकला था, ऑफिस बिल्डिंग, मैं एक ऑफिस बिल्डिंग में बाहर आया था on forty six street. Forty six street ऐसा शहरों में नाम होता है कि छियालीस नंबर गली, चौवालीस नंबर गली, बयालीस नंबर गली, तो ऐसा शहरों में नाम होता है। तो स्ट्रीट मतलब गलियारा यानी गली, फोर्टी सिक्स यानी छियालीस नंबर गली, तो छियालीस नंबर गली या फोर्टी सिक्स स्ट्रीट ही आप बोल सकते हैं। तो फोर्टी सिक्स स्ट्रीट की एक ऑफिस बिल्डिंग में आई केम अप, मैं बाहर आया। और दूसरी बार तो फोर्टी सिक्स स्ट्रीट की ऑफिस बिल्डिंग में मैं बाहर आया। थ्री ब्लॉक्स अवे, जो तीन ब्लॉक अवे दूर थी, यानी ग्रैंड सेंट्रल से तीन ब्लॉक दूर थी। एक ब्लॉक में बारह दशमलव चार किलोमीटर होता है, तो तीन ब्लॉक मतलब बारह तिहाई छत्तीस, यानी लगभग छत्तीस किलोमीटर दूर। तो यही कहते हैं कि अनदर टाइम, दूसरी बार, I came up in an office building, दूसरी बार तो मैं एक ऑफिस बिल्डिंग में बाहर आया था, on forty six street, forty six street की, ठीक है। तो फोर्टी सिक्स यानी दूसरी बार फोर्टी सिक्स स्ट्रीट की एक ऑफिस बिल्डिंग में मैं बाहर आया या बाहर निकला, थ्री ब्लॉक्स अवे, जो तीन ब्लॉक दूर थी या तीन ब्लॉक हटकर थी। इसके आगे अब हम पार्ट टू में अध्ययन करेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप थोड़ा सा भी प्रेशर लें अपने सर पर इस चैप्टर के प्रति। दूसरा पार्ट अगर आपको नहीं मिल रहा तो आपको ढूंढने का सबसे आसान तरीका मैं बता रहा हूँ कि आपको यूट्यूब पर सर्च करना है the third level और उसके आगे जोड़ देना है Desire point, बस आपको पार्ट टू अपने आप मिल जाएगा। कोई भी चैप्टर हो, बस उसके आगे आप Desire point जोड़ दीजिए, हमारे चैनल का लेक्चर मिल जाएगा आपको। तो अब इसके आगे हम अगले पार्ट में अध्ययन करेंगे। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इससे लाभ ले सकें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।